तुर्की ने इस महीने घोषणा की है कि वो अपने पांचवें जनरेशन के stealth fighter jet project कान में पाकिस्तान को शामिल करने का न्योता देगा, जिसके बाद भारत के सामने सवाल खड़े हो गए हैं कि जब तक भारत का अमका प्रोजेक्ट शुरू नहीं होता, तब तक भारत को stealth fighter jet के लिए क्या करना चाहिए। भारत के सामने रूस और अमेरिकी fighter jet में से किसी एक को चुनने का विकल्प है। मॉडर्न military एविएशन में अत्याधुनिक stealth fighter jet सिर्फ अमेरिका और रूस के पास ही है। चीन का जेबी stealth fighter jet technology और क्षमता के मामले में रूस के su-57 और अमेरिका के f-35 fighter jet से पीछे है। लिहाजा आइए जानते हैं कि इन दोनों fighter jets में कौन सा fighter jet ज़्यादा खतरनाक है। su-57, जिसे रूस के एरोस्पेस इंडस्ट्री ने विकसित किया है, और f-35, जिसे अमेरिका ने विकसित किया है, ये दोनों fighter jet stealth technology, multipurpose क्षमता, स्पीड, डिजाइन के टॉप का प्रतिनिधित्व करते हैं। अपनी प्रभावशाली विशिष्टताओं के अलावा ये विमान अपने अपने देशों की रणनीतिक महत्वाकांक्षाओं और प्राथमिकताओं को भी मूर्त रूप देते हैं, जिनमें से दोनों का लक्ष्य आसमान में प्रभुत्व हासिल करना है। आइए जानते हैं कि su-57 और f-35 में कौन सा fighter jet ज़्यादा शक्तिशाली है। su-57 su-57 में एडवांस stealth विशेषताएं हैं, जैसे कम रडार क्रॉस सेक्शन, दांतेदार किनारे और रडार को चकमा देने की क्षमता। इसके डिज़ाइन में stealth और एरोडायनेमिक्स दक्षता का मिश्रण शामिल है। f-35 f-35 को बनाने के लिए स्टील को नई टेक्नोलॉजी के साथ निर्माण किया गया है, जिसकी वजह से ये रडार की पकड़ में नहीं आता है। इसे इस तरह से डिज़ाइन किया गया है कि अभी तक दुनिया में जो भी एयर डिफेंस सिस्टम है, वो जब इस जेट तो ट्रैक करेगा तो वो जान नहीं पाएगा कि ये एक fighter jet है। su-57 su-57 अपनी सुपरमैन्यूवरेबिलिटी के लिए प्रसिद्ध है, जो इसे जटिल हवाई युद्धाभ्यास करने और युद्ध के दौरान में हाई एजिलिटी बनाए रखने की अनुमति देता है। ये बेहतर नियंत्रण के लिए थ्रस्ट वेक्टरिंग नोजल का इस्तेमाल करता है। f-35 f-35 चपलता और स्थिरता के बीच संतुलन पर केंद्रित है। इसके फ्लाई बाय वायर नियंत्रण और उन्नत एवियोनिक्स उत्कृष्ट हैंडलिंग विशेषताएं प्रदान करते हैं, जो इसे विभिन्न मिशन प्रोफाइलों में उत्कृष्टता प्राप्त करने में सक्षम बनाते हैं। su-57 su-57 में एक शक्तिशाली और वर्साटाइल रडार प्रणाली एन शून्य तीन छः बाइल का लगाया गया है, जो एक साथ कई लक्ष्यों पर नज़र रखने के साथ साथ एक साथ कई ठिकानों पर हमला करने में सक्षम है।
इसमें एडवांस इलेक्ट्रॉनिक वार सिस्टम भी शामिल किया गया है। एफ पैंतीस एफ पैंतीस में A N A P G आठ ए के ई एस ए रडार लगाया गया है, जो अपने लक्ष्य को काफ़ी आसानी के साथ ट्रैक कर लेता है और इलेक्ट्रॉनिक युद्ध करता है। इसका distributed aperture system D A S jet को उड़ाने वाले पायलट को युद्ध के दौरान दुश्मनों की हर एक गतिविधियों के साथ साथ आने वाले खतरों के बारे में भी बताता है। su-57 सु सत्तावन हवा से हवा और हवा से जमीन पर मार करने वाली मिसाइलों, सटीक निर्देशित बम और जहाज रोधी हथियारों की एक विस्तृत श्रृंखला ले जा सकता है। यह एक महत्वपूर्ण पेलोड क्षमता प्रदान करता है। एफ पैंतीस में अपनी स्टील्थ प्रोफाइल को बनाए रखने के लिए अपने बॉडी के अंदर हथियारों और मिसाइलों को छिपाकर रखता है। यानी हथियार छोड़ने के वक्त रूसी fighter jet पकड़ में आ सकता है, लेकिन अमेरिकी fighter jet उस वक्त भी रडार की क्षमता से बाहर रहेगा। हालांकि अमेरिकी जेट में बॉडी के बाहर भी हथियारों को रखने के लिए स्पेस दिया गया है। su-57 में ऑपरेशन को अंजाम देने की पर्याप्त क्षमता है और ये कब तक लड़ाई में शामिल रहेगा, ये fighter jet में मौजूद ईंधन पर निर्भर करता है। हालांकि इसमें उड़ान के दौरान भी ईंधन भरा जा सकता है, लिहाजा ये इसे लंबी लड़ाई के काबिल बनाता है। एफ पैंतीस में भी सम्मानजनक ऑपरेशनल रेंज और सहन शक्ति है, विशेष रूप से एफ पैंतीस ए वेरिएंट में। इसमें भी उड़ान के दौरान ईंधन भरने की क्षमता मौजूद है। f35 और su-57 के बीच किसी एक को चुनना अत्यंत कठिन फैसला है, क्योंकि दोनों ही अपनी अपनी क्षमताओं के लिए टॉप के fighter jet हैं और अलग अलग मिशन और अलग अलग वातावरण में दोनों कमाल कर सकते हैं। भौगोलिक क्षमता के आधार पर भी इनका चयन किया जाता है। हालांकि भारत के संदर्भ में बात की जाए तो रूस के खिलाफ अमेरिका और यूरोपीय देशों ने दर्जनों प्रतिबंध लगा रखे हैं, लिहाजा अगर भारत रूसी fighter jet खरीदता है तो भारत पश्चिमी देशों से खरीदे गए हथियारों को इस जेट पर इस्तेमाल नहीं कर सकता है, लिहाजा भारत के पास अमेरिकी fighter jet ही एक विकल्प बचता है।